और वहीं हिट एंड रन कानून के खिलाफ देश भर में वाहन चालकों के विरोध प्रदर्शन के बाद सरकार बैकफुट पर आ गई। इस कानून को फिलहाल लागू न करने का आश्वासन दिया गया है, जिसके बाद स्थिति तो सामान्य हो चुकी है, लेकिन तेजी से बढ़ते मार्ग दुर्घटनाओं पर काबू पाना भी सरकार के लिए उतनी ही बड़ी चुनौती बना हुआ है। सबसे बड़ा सवाल यह है कि यदि सरकार इस कानून को लागू करती है तो वाहन चालकों और आमजन पर इसका क्या असर देखने को मिलेगा। इसी को लेकर Jantantra tv ने High court के वरिष्ठ अधिवक्ता मनीष चौबे से खास बातचीत की, आप सुनिए।
वाहन चालकों के ऊपर लागू होगा और अगर लागू होता है तो इसका असर जो है वाहन चालकों के ऊपर किस तरह से होगा और सड़क दुर्घटनाओं को रोकने में यह कानून कितना कारगर साबित होगा, इन सभी मुद्दों पर जानेंगे। सर, जिस तरह से सरकार ने हिट एंड रन कानून लाया है, जिसको लेके विरोध भी हो रहे हैं, कानून लागू होने के बाद से इसका फायदा किस तरह से लोगों को मिल सकेगा, साथ ही साथ लगातार जो विरोध वाहन चालकों के द्वारा किया जा रहा है यह कितना जायज़ है?
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जो आंकड़े बताते हैं एनसीआरबी के, वो ये बताते हैं कि वर्ष 2020 से लेके 2023 तक की जो मामले और सड़क दुर्घटनाओं में मृतकों की संख्या लगातार बढ़ रही है। तो सरकार का हमेशा ये ध्यान रहता है कि लोग उपयोगी कानून बनाया जाए और उसमें हर आदमी की एक लायबिलिटी फिक्स की जाए। हिट एंड रन कानून जो सरकार जिस चीज़ को व्यवस्थित करना चाहती है वो यह करना चाहती है कि कई बार ऐसा होता है कि सड़क पर जो वाहन चलाने वाले लोग हैं वह दुर्घटना करते हैं और भाग जाते हैं और पीड़ित व्यक्ति की वही मृत्यु हो जाती है या लावारिस अवस्था में उस सड़क पे वो पड़ा होता है। तो सरकार ने इस कानून के द्वारा एक लायबिलिटी फिक्स करने का तैयार किया है कि एक एक लायबिलिटी फिक्स कर दें ताकि जो व्यक्ति है, जो पीड़ित है, जो दुर्घटना में घायल व्यक्ति है, वो सही समय पे हॉस्पिटल पहुँच जाए या अथॉरिटीज़ को या पुलिस अधिकारी को या मजिस्ट्रेट को नियरेस्ट वो व्यक्ति सूचना दे दे ताकि उसका जो है घायल का उपचार कराया जा सके। यह सब एक जो समस्या थी उसके समाधान करने का एक सकारात्मक प्रयास है। लोगों के मन में डर यह है, जो वाहन चालक हैं, कि दुर्घटना कोई करता नहीं है। दुर्घटना शब्द ही ऐसा है कि जो हमारे नियंत्रण में नहीं होती है, आकस्मिक हो जाती है। ऐसे मामले में अगर हमारी लायबिलिटीज आप फिक्स कर देंगे तो 10 साल की जो सज़ा का प्रावधान है, एक बड़ा प्रावधान है। यह सता डर सता रहा है और जो लायबिलिटीज आप आर्थिक फिक्स कर रहे हैं, वह लायबिलिटीज भी एक परिस्थिति के अनुसार से एक ट्रक जो ट्रक चालक है उसकी जो इनकम है उस इनकम के हिसाब से ये बहुत ज़्यादा अमाउंट है और उस अमाउंट को दे पाने में एकदम सक्षम नहीं है। तो एक तो उनके मन में यह है कि हम अगर इस रोजगार को छोड़ रहे हैं तब भी समस्या है, या हम वाहन चला रहे हैं तो दुर्घटना कभी भी किसी से हो सकती है।
लेकिन इसका एक तकनीकी बिंदु यह है कि कानून में ही यह व्यवस्था है कि उपेक्षा पूर्वक अगर आपके द्वारा कोई गाड़ी चलाई गई या उससे कोई दुर्घटना हुई तो तभी आपके ऊपर यह लाइबिलिटीज इम्पोज होगी। दूसरी एक सबसे बड़ी बुराई यह थी कि कई बार एमसीआरटी या मोटर एक्ट के मामलों में जो है, जो क्षतिपूर्ति लेते थे वो फर्जी जो है ड्राइवर को खड़ा करके फर्जी गाड़ी लगा के पैसा ले लेते थे। कई अधिवक्ताओं के विरुद्ध भी इसमें कार्रवाइयाँ हुई हैं और मोटर एक्सीडेंट के मामले में अमूमन किसी ऐसी गाड़ी को जो दुर्घटना स्थल पे थी ही नहीं, एक गलत ड्राइवर को खड़ा करके जो क्षतिपूर्ति क्लेम करके ले लेते थे, उस पर भी कमी आएगी। क्योंकि हर गाड़ी का जो कानून की मंशा के मुताबिक जैसे ही दुर्घटना होगी, आपकी ही ये ड्यूटी होगी कि आप नियरेस्ट पुलिस को या मजिस्ट्रेट को आप इन्फॉर्म करेंगे और इन्फॉर्म करने के बाद वह जो है सारी घटनाएँ पंजीकृत होंगी। तो एक ये मालूम हो जाएगा कि उस वाहन से दुर्घटना हुई है कि नहीं हुई है। जो फर्जी वाहन लगा के फर्जी व्यक्ति को खड़ा करके जो क्षतिपूर्ति लेते थे, उससे भी कमी आएगी। जो गवर्नमेंट की या तमाम सारी जो इंश्योरेंस कंपनियाँ हैं वो भी कहीं न कहीं से लाभान्वित होंगी। और सबसे बड़ी चीज़ यह है कि जो पीड़ित व्यक्ति है, पीड़ित व्यक्ति को भी एक मुआवजे की धनराशि मिल जाएगी। यह कानून का एक बड़ा एस्पेक्ट है। बस डर जो है ड्राइवर्स को या जो है वाहन चालक को यही सता रहा है कि कहीं ऐसा न हो कि जो आर्थिक जो मुआवजे की राशि है, जो क्षतिपूर्ति की राशि है, वह इतनी ज़्यादा हो जाए कि वो हम उसको बियर करने में अक्षम हो पा हो जाएँ। इसके अलावा जो है कहीं से भी किसी पक्ष का इससे कुछ नुकसान नहीं होना है। और सही मायने में तो अभी कानून लागू नहीं है, अभी इस कानून की इन्फोर्समेंट की तिथि तय होनी है। पहले भी हिट एंड रन कानून में जो है लाइबिलिटीज फिक्स थी, लेकिन वो लाइबिलिटीज लिमिटेड थी, उसमें जो सज़ा का प्रावधान था वो बहुत कम था।
तो ये हमारे साथ बातचीत करने के लिए High court के सीनियर वकील मनीष चौबे जी थे, जिनका साफ कहना है कि जिस तरह से सरकार हिट एंड रन कानून लाने की बात करे और जिस तरह से जो देश भर में वाहन चालकों के द्वारा विरोध देखने को मिला है, उसमें कहीं ना कहीं आपकी प्रतिक्रिया है कि जो सज़ा और जुर्माने का प्रावधान है उसमें कहीं ना कहीं सरकार को संशोधन करने की ज़रूरत है, ताकि भारत जैसे देश में जो ड्राइवर पाँच हज़ार दस हज़ार की नौकरी करते हैं उन्हें कहीं ना कहीं इसमें राहत मिले। साथ ही साथ आपने ड्राइवरों से भी अपील की है कि इस कानून के लागू होने के बाद डरने की ज़रूरत नहीं है, सरकार उनके साथ खड़ी है। अपने सहयोगी के साथ मैं संजय कुमार, Jantantra tv, महाराजगंज।